हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Vikash English Hospital में, जहां हम आज आपको वर्ड पावर के तीसरे चैप्टर की तरफ ले चलेंगे। पिछले दो चैप्टर का हमने आपको यूट्यूब पे डाल दिया है, जहां आप जा कर के देख सकते हैं। चलिए, तीसरा चैप्टर का पहला वर्ड क्या है? हॉटी। हॉटी का मतलब होता है प्राउड। प्राउड का मतलब घमंडी। दूसरा है इंटरवेन। इंटरवेन का मतलब होता है इंटरप्ट। इंटरप्ट का मतलब हस्तक्षेप करना, हस्तक्षेप करना, इंटरनेट या इंटरप्ट मतलब बाधा डालना जिसको कहते हैं। जस्टिफाई, जस्टिफाई मतलब प्रूफ, प्रूफ मतलब प्रमाणित करना। लर्क, लर्क मतलब हाइड, हाइड मतलब छिपाना। मॉडिफाई, मॉडिफाई मतलब चेंज, चेंज मतलब परिवर्तन। इसके बाद हमारे पास है न्यूट्रियस। न्यूट्रियस मतलब हेल्दी, हेल्दी मतलब स्वस्थ। आउटसेट, आउटसेट मतलब बिगिनिंग मतलब आरंभ या शुरुआत। पैरामाउंट, पैरामाउंट का होता है प्राइम, प्राइम का मतलब महत्वपूर्ण। क्वेरी, क्वेरी का मतलब प्रे, प्रे मतलब शिकार। रुदलेस, रुदलेस मतलब क्रूएल, क्रूएल मतलब निर्दयी। सिलेंडर, सिलेंडर मतलब क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज मतलब आलोचना। टीम, टीम का मतलब गैदर, गैदर मतलब जमा करना। यूनोनिमुअस, यूनोनिमुअस मतलब of safe mind, of same mind मतलब एक मत, यानी जब आप सारे लोगों का मत एक हो जाता है, आप एक, किसी इशू पर एक हो जाते हैं तो हो जाता है यूनोनिमुअस। विक्चुअल, विक्चुअल मतलब होता है अन्न, अन्न मतलब फूड स्टफ यानी खाद्य सामग्री। वॉन्टन, वॉन्टन मतलब एमलेस, एमलेस मतलब निरुद्देश। देखते हैं कंप्रीहेंशन में क्या है। कंप्रीहेंशन के चैप्टर नंबर थ्री में है Sohan is at school, Sohan school में है। The headmaster is in his office, headmaster office में है, अपने ऑफिस में है। Sohan and John are talking to him, Sohan और जॉन उनसे बातें कर रहे हैं। Sohan reads in class eight, Sohan आठवीं क्लास में पढ़ता है। He is the class leader, वह क्लास का लीडर है जिसको मॉनिटर कहते हैं। John is an English boy, John English boy यानी अंग्रेज लड़का है। He is a student in a school of England, वह इंग्लैंड के किसी स्कूल का छात्र है। His father is a doctor, उसके पिताजी डॉक्टर हैं। He is doctor Smith, और उनका नाम डॉक्टर स्मिथ है। John is here on a holiday, John यहाँ छुट्टी में आया हुआ है। चलिए, ये पैसेज आपको समझ में आ गया होगा। हम इसके क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि क्वेश्चन हमारे पास क्या क्या है। क्या है क्वेश्चन है पहला, who is Sohan, Sohan क्या है, कौन है? तो Sohan is a class leader, Sohan class leader है। Who is John, John कौन है? तो John is an English boy. देखिए सारा क्वेश्चन का आंसर पैसेज में ही है। Whose father is doctor Smith, doctor Smith किसके पिताजी हैं? तो doctor Smith is John's father, John के पिताजी हैं। ठीक है, यहाँ यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते क्या है। राइट ट्रू और फॉल्स अगेंस्ट ईच सेंटेंस। पहला क्या है, Sohan reads in class seventh. क्या रोहन सेवेंथ में पढ़ता है? तो नहीं, सेवेंथ में नहीं पढ़ता है, वो एट्थ में पढ़ता है, यानी ये फॉल्स है। The headmaster is in the classroom, headmaster क्लासरूम में है, ये गलत है। हेडमास्टर ऑफिस में है, सॉरी ये भी गलत है। John is here on the holiday, John यहाँ छुट्टी में आया हुआ है, तो ये सही है। चलिए इसके बाद चलते हैं क्लॉज टेस्ट की तरफ। क्लॉज टेस्ट में देखते हैं चैप्टर थ्री में क्या है। Scientific psychology recognises a dash truth, कौन सा ट्रूथ पहचानता है? तो simple truth that no two individuals are dash in the world, यानी कोई दो इंडिविजुअल्स एक जैसे नहीं है, तो एक जैसे नहीं है मतलब alike in the this world. Dash equality is fostered norm of civil society dash, तो इवन दो हालांकि समानता क्या होता है सामाजिक सोसाइटी में फोस्टर्ड किया जाता है। The truth is that mean सच्चाई क्या है कि ये सारे लोग आर अनइक्वल्स बराबर नहीं है in the dash hues of degrees. इसका आपको ऑप्शन नीचे है, आपको एक ऑप्शन दिखा देते हैं, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको इक्वल्स इन वेरिंग ह्यूज और डिग्री, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। चलिए दोस्तों अब आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा idioms and phrase. Idioms and phrases की तरफ चलते हैं। पहला क्या है, to nip in the bud. To nip in the bud bud का मतलब होता है आरंभ में ही, यानी किसी चीज़ को शुरुआत में ही समाप्त कर देना। तो पहला ऑप्शन क्या है, टू गेट इनटू ट्रबल, मुश्किल में पड़ना, ये नहीं होगा। To put put in black and white, ये भी नहीं होगा। टू बी विक्टोरियस, ये भी नहीं होगा। To stop the process at the beginning, यानी किसी काम को शुरुआत में ही क्या कर देना, रोक देना। और रेड लेटर डे, यानी रेड लेटर डे का मतलब होता है महत्वपूर्ण दिन या अविस्मरणीय दिन। तो इसका आप देखेंगे ऑप्शन क्या क्या है। अ डेंजरस डे, खतरनाक दिन, ये नहीं होगा। A day when there are red clouds, वैसा दिन जब आसमान में बादल लाल हो। A day which lovers write letters with their blood, यानी वैसा दिन जब प्रेमी अपने खून से पत्र लिखता हो। अ मेमोरेबल डे, यानी वैसा जो यादगार दिन हो। तो ये ऑप्शन हमारा सही है। इसके बाद हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, वाइट एलिफेंट। वाइट एलिफेंट का मतलब होता है कि व्यर्थ का भय। A white elephant, a white elephant का मतलब होता है व्यर्थ का व्यय या खर्च, यानी जो खर्च आप बिना मतलब के करते हैं। तो हो जाएगा अनयूजुअल इवेंट, ये भी नहीं होगा। ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट नहीं होगा। हैबिचुअल क्रिमिनल, ये भी नहीं होगा। A possession that is burdensome in expense और ट्रबल, यानी बिना मतलब का बोझ हो जाएगा। चलिए, to bury the hatchet, to bury the hatchet का मतलब होता है पुरानी दुश्मनी भुला देना। पुरानी दुश्मनी भुलाना का अंग्रेजी हो जाएगा आपका to put an end to fighting and be friendly. ठीक है, चलिए इस
अगला है हमारे पास to face the music. To face the music का मतलब होता है डांट सुनना या फिर किसी दुविधा में पड़ जाना। तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा पहला, पाँच का ए। चलिए इसके बाद हम आगे पढ़ते हैं, आगे देखते हैं अगला क्या है। ही प्रोटेस्टेड, इसमें कुछ शब्दों को जो यहाँ ब्लैक से किया हुआ है उसके जगह पर क्या आएगा वो भरना है। तो he protested that he was being brought to book for nothing, यानी ब्राउट टू बुक का मतलब हो जाता है दंड देना, ठीक है। तो दंड देना का अंग्रेजी क्या हो जाएगा, पनिश्ड, यानी आपका ऑप्शन हो जाएगा सी। इसका मतलब हो जाएगा ही प्रोटेस्टेड, उसने विरोध किया that he was being punished, क्योंकि उससे क्या किया जा रहा था, दंड दिया जा रहा था, फॉर नथिंग, बिना कुछ किए ही, ठीक है। चलिए, बिना कुछ कारण के उसे दंड दिया जा रहा था। अगला अगला क्वेश्चन है, the worker was asked to account for his long absence from work. To account for का मतलब होता है वर्णन देना या हिसाब देना, यानी उस कारीगर को, उस वर्कर को कहा गया कि आप जो इतने दिन छुट्टी पर रहे हैं उसका आप कारण बताइए, तो कारण बताना का अंग्रेजी हो जाएगा एक्सप्लेन। उसके बाद है the proposal was turned down by the committee, यानी जो प्रस्ताव था उसको कमेटी के द्वारा क्या कर दिया गया, रद्द कर दिया गया। इसका मतलब होता है रद्द कर देना, रद्द करना का अंग्रेजी हो जाएगा रिजेक्ट, यानी ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखते क्या है, he was pulled up for his bad behaviour. Pulled up का मतलब होता है डांट खाना, तो उसे क्या किया गया, अपने बुरे व्यवहार के कारण उसको डांटा गया, तो डांटना का अंग्रेजी हो जाएगा taken to task. A soldier must abide by the decision taken by his officer, यानी एक सोल्जर को क्या करना चाहिए, नियम को मानना चाहिए जो उसके ऑफिसर ने उसके कहा है, तो इसका हो जाएगा डी, रिमेन फेथफुल टू। चलिए इसके बाद हम देखते हैं क्या है। अब हमारे पास है one word substitution. One word substitution में देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है, the absence of law and order. यहाँ लॉ एंड ऑर्डर खत्म हो जाए उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं हम लोग एनार्की। एनार्की मतलब अराजकता। A voice that can not be heard, यानी वैसी आवाज़ जो सुनी नहीं जा सकती है उसको क्या कहेंगे, इनऑडिबल कहेंगे। क्या कहेंगे, inaudible. High sea waves caused by under water earthquake. High sea wave caused by यानी ऊंची ऊंची लहरें, समुद्र की लहरें जो नीचे ज़मीन के नीचे जो भूकंप के कारण आता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं हम लोग सुनामी। सुनामी का स्पेलिंग आप लोग देख लीजिए, T S U N A M I, ये पूछा जाता है क्वेश्चन में सुनामी का spelling. To give one's authority to another, यानी किसी का अधिकार दूसरे को देना क्या कहलाएगा, तो डेलीगेट कहलाएगा। चलिए इसके बाद हम देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा। चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन देखते हैं, one who intervenes between two or more parties to settle differences. इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका इंटरमीडिएट, यानी मध्यस्थता जो लोग करते हैं, जो दो पार्टियों को आपसी सुलह करवाते हैं उसको क्या कहते हैं, इंटरमीडिएरी। चलिए उसके बाद है one who hides away on a ship to obtain free passage, तो उसको हम लोग कहते हैं Stow away. Clues available at a scene, यानी अगर कोई सीन पर, किसी दृश्य पर जो क्लू मिलता है हम लोगों को, उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं circumstantial. Unexpected piece of good fortunate, यानी अच्छे भाग की अनएक्सपेक्टेड पीस मतलब जिसकी हम उम्मीद नहीं करते हैं, उसको हम लोग क्या कहेंगे? तो उसको हम लोग कहेंगे विंडफॉल। चलिए इसके बाद हम देखते हैं आगे हमारे पास क्या है। An emolument over and above fixed in income, fixed income और सैलरी, नौ का इसका हो जाएगा आपको honorarium. The animal of a particular region, the animal of the particular region का हो जाएगा आपका fauna. A person who is physically dependent on a substance, उसको हम लोग कहेंगे एडिक्ट। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है। बारह नंबर क्वेश्चन है हमारा, failing to discharge one one's duty का हो जाएगा आपको dereliction. A legal agreement by which a person borrows money from a bank usually to buy a house, इसका हो जाएगा आपको mortgage. A movement of a part of the body to express an idea और फीलिंग, इसका आपको हो जाएगा जेस्चर। जेस्चर आप जब एक्टिंग सीखेंगे तो उसमें आपको जेस्चर और पोस्चर पढ़ाया जाएगा कि हम अपने हाव भाव को कैसे रखें किसी भी डायलॉग बोलते समय। A child born after the death of his father is called, यानी वैसे आ, वैसा बच्चा जो अपने पिता के मृत्यु के बाद जन्म लेता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको पोस्टह्यूमस चाइल्ड कहते हैं। चलिए उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा, आया होगा, तो इसको जमकर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और आगे भी अपने दोस्तों को भी बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।